कि हैं लोडियाज द्रेंट वेल्कम वन सेगें टो इस इंक्रेडिबल प्लाटफॉर्म अफ एडूलवाग एंड ये टू का कोस्ट नुबर फाइफ पे हम नो पहुंच चुके हैं जो कि इयर 2021 का कोस्टन है तो चलिए फड़ावट से इसका सॉलिशन करते हैं क्या है इस पी जो है इससे पहले कभी भी एंडिये में रिपीट नहीं हुआ था और ये कोस्टन सच में बहुत ही मज़ेदार कोस्टन है बहुत ही ज्यादा कॉस्टन है या फिर यूं बोल सकते हैं कि बहुत ही ज्यादा बहुत ही ज्यादा मतलब माथा खराब करने वाला कोस्टन है अग यह जो है P के एकवल है उससे पहले अगर हम लोग लिखे 11 है अगर हमारे पास 11 है तो 11 को हम लोग क्या लिख सकते हैं 11 को हम लोग लिख सकते हैं 1 प्लस 10 लिख सकते हैं ना उसी टेप से अगर हमारे पास 111 है तो उसको हम लोग क्या लिख सकते हैं 1 प्लस 10 प्लस 10 का वन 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 इसको अगर हम लोगो लिखना रहेगा तो हम लोग क्या लिखेंगे तो इसको लिख सकते हैं 1 प्लस 10 प्लस 10 का स्क्वार प्लस 10 का क्यूब ऐसे लिख सकते हैं बोगे लिख सकते हैं बिलकुल लिख सकते हैं तो इस टैप से हम लोग लिख सकते हैं यानि अगर तो एक एक तीन बार है ने कितना है जब से 1 11 11 रिपीट हो रहा है इन टामस तक अगर हम इम्रोग का रिपीट हो रहा है तो यहां पे कितना value होगा अगर इसको लिखना चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं 1 plus 10 plus 10 का square और यह repeat होगा कहां तक n minus 1 तक समझ में आया अगर यहां 2 बार है तो यहां पे कितना है power maximum 1 है यहां पे 1 3 बार है तो उससे एक कम है या निकि 2 बार है यहां 4 बार है तो maximum power 3 है अगर उससे टैप से 1 1 अगर n digit तक है तो maximum power कहां देगा उससे 1 minus यानि n minus 1 तक और यही तो है p का value यही है हमारा p का value ठीक है यानि कि कहीं न कहीं कहीं न कहीं अगर इसको हम लोग देखें तो क्या यह gp का formation नहीं कर रहा है जाल दो second term क्या होता है इसका common ratio कैसे निकलता है second term divided by first term कितना रहा है 10 आ रहा है अगर इसके भी इसका common ratio देखना चाहते हो तो देख लो 10 square divided by third term divided by second term यहां पर भी कितना रहा है 10 आ रहा है उससे टेप से 10 का cube होगा उसके बाद 10 का 4 होगा यानि कि यह जो है अमारा GP में है और यह GP का क्या है N term का sum GP का क्या है N term का sum तो N term sum of N terms in GP है ना sum of Nth term in GP उसमें SN का formula क्या होता है उसमें SN का formula होता है A into R to the power N minus 1 divided by R minus 1 बोह यह formula याद है formula याद है ना नहीं याद है तो फड़ावर से से note करके रख लेंगे यह होता है ना formula यह होताई ना formula चलिए फड़ावर से इससे find out कर लेते हैं कि यहाँ से SN कितना आता है यानि कि इतने terms का value कितना आता है या दूसरे form में बोल सकते है कि P का value कितना आता है यह SN है इसी को हम लोग क्या बोल सकते हैं इसी को हम लोग P बोल सकते हैं इसी साइब का sum जो है इसी को हम लोग P बोल रहा है यानि P equals to A first term कितना है 1 into common ratio क्या है second term divided by first term यानि कि 10 10 to the power n minus 1 divided by divided by r minus 1 r का value कितना था 10 10 minus 1 that is 9 यानि P का value आपका कुछ आया 1 रटा जेते हैं कि 1 से multiply होगा as such कोई भी issue देखने को नहीं मिलेगा यानि P equals to A 10 to the power n minus 1 divided by 9 तो अब तो यहां पे space नहीं है तो चलिए फटाफट से आप इसे screenshot ले लोगे ताकि मैं उपर मिटा सकूँ मिटा लूँ 1 2 3 ठीक है उपर मैं मिटा लेता हूँ P का value यानि SN का value आपका आगया इतना है आपको value किसका निकालना है आपको value निकालना है 9 P square प्लस P का इसका value आपको निकालना है तो चलिए इसका square कर लेते हैं कितना होगा 9 इंटू P का square यानि कितना का square 10 to the power n minus 1 का whole square divided by 9 का square that is 81 plus plus P P का value कितना है P का value अभी निकालना है 10 to the power n minus 1 divided by 9 divided by 9 मिटा देश को बहुत अच्छी बात है इसका value हमें निकालना है 9 के टेबल में कितने times में 9 times में 9 times में यहां पर क्या हो जाएगा A minus B का whole square क्या हो जाएगा A minus B का whole square तो क्या हो जाएगा A square A square A square कितना हो जाएगा यानि 10 to the power n का whole square plus B square यानि 1 का square 1 minus 2AB minus 2AB यानि 2 into 10 to the power n divided by 9 plus 10 to the power n minus 1 divided by 9 99 का LCM कितना हो जाएगा बेलकुल हमारा LCM हो जाएगा 9 तो यहां पर कितना हो जाएगा 10 to the power 2n plus 1 minus 2 into 10 to the power n plus यहां पर कितना आएगा बेलको 10 to the power n minus 1 10 to the power n minus 1 plus 1 और minus 1 हमारा यहां पर हो जाएगा अब यह 9 जो है वो दोनों के लिए है यह 9 इसके लिए भी है यह 9 इसके लिए भी है इससे पहले कि हम दोनों में distribute करें 10 to the power n दोनों से common लेते हैं तो हमने क्या लिया 10 to the power n common तो यहां पर कितना आएगा 10 to the power n common लेंगे कितना आएगा बिलकुल 10 to the power 2n है 2n में से 1n बाहर निकल गया तो 10 to the power n बज़ गया minus 1 divided by 9 अब इसको हम लोग यहां से यहां तक देखें यहां से और अगर हम लोग यहां तक देखें तो क्या यह p के equal नहीं है क्या यह p के equal ही है तो बिलकुल p के equal है तो इधर हो गया 10 to the power n into इसका value क्या हो गया इसका value के place पे हमने दिख लिया p यारन कि 10 to the power n into p 10 to the power n into p that is option number a is the right answer तो I hope कि यह question आपको अच्छे से और clearly समझ में आया होगा थोड़ा सा time taking question था लेकिन I hope कि हर एक concept आपका clear हुआ होगा यहां पे confusion नहीं नहीं है कि कैसे हमने common निकाला अगर confusion है मेरे को लग रहा है तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते है 10 to the power n plus n minus 10 to the power n divided by 9 और यह क्योंकि प्लस के form है 2n को n plus n लिखा है तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं into 10 to the power n थाकि multiply में जब हो तो power हमारा add हो जाता है तो 10 to the power n एक हमने common लिया तो एक 10 to the power n बचा रहा गया और इधर से minus 1 निकल गया तो I hope कि एक question आपको अच्छे से और clearly समझ में आया होगा बिलते हैं next video में तब तर के लिए अच्छे से बढ़ाई करते रहिए all the very best